नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम हिमाचल प्रदेश में हुई HP TGT commission की जो परीक्षा थी उसके प्रश्नों को डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले हमने हिंदी वाला पोर्शन कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको भी चेक कर सकते हैं। और इस वाले वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं HP GK और आपका दूसरा जो इकोनॉमिक्स वाला सेक्शन है उसको हम देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले है प्रश्न संख्या 80। देखिए ये भी हमने इसमें समाहित कर लिया है कि भारत में शिक्षक शिक्षा के क्षेत्र में कौन सा सर्वोच्च निकाय है। तो देखिए टीचर एजुकेशन इन इंडिया में जो है वो है आपका विकल्प नंबर सी, NCTE। ठीक है, अगला जो प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 81, हिमाचल प्रदेश इसके बीच स्थित है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर ए। अगला प्रश्न है देखिए 82, हिमाचल प्रदेश किस वर्ष में पार्ट सी राज्य बना? तो इसका जो सही उत्तर था देखिए वो था 1951। विकल्प में 1951 कहीं नहीं दिया है तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट है देखिए चंद्रकूप झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो देखिए चंद्रकूप जो झील है ये है आपका विकल्प नंबर डी, इसका सही उत्तर होगा चंबा। नेक्स्ट है देखिए Markanda river flows in which district of Himachal Pradesh, मतलब मार्कंडा नदी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बहती है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए यह है विकल्प नंबर सी, सिरमौर। मुल्किला हिमनद हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में है? तो देखिए मुल्किला जो हिमनद है यह है बागा घाटी में, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। Bhunda festival is connected with which of the following, मतलब भुंडा उत्सव निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये है देखिए विकल्प नंबर बी, परशुराम। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए बिलासपुर के नलवारी उत्सव का विचार निम्न में से किसके द्वारा प्रकट किया गया था? तो ये किया गया था डब्ल्यू गोल्डस्टीन के द्वारा। Baijnath in earlier time was known as, तो बैजनाथ का जो अर्लियर नाम था देखिए वो था आपका विकल्प नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। I think इसका नाम कार्तिकेय था, हालांकि मैं इसमें श्योर नहीं हूँ दोस्तों। अगर आपको लगता है कि आपके पास इसका सही उत्तर है तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए मंडी के नए शहर की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है विकल्प नंबर सी, अजबर सेन। मंगू एक प्रसिद्ध चित्रकार हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? तो I think दोस्तों इसका जो सही उत्तर विकल्प नंबर सी होना चाहिए था। अगर इसका उत्तर सही आपके पास मालूम है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हिमाचल प्रदेश राज्य महिला आयोग किस वर्ष में संगठित हुआ? इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, 1992, 1992। ठीक है, 91 का देखिए क्या होगा ए। निर्मंड ताम्र प्लेट किस शताब्दी के दौरान जारी की गई? तो देखिए निर्मंड जो ताम्र प्लेट है वो जारी की गई थी विकल्प नंबर ए, सेवेंटिथ शताब्दी, सॉरी सेवन सेवन्थ जो है विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए कांगड़ा के किस शासक के शासनकाल के दौरान 1365 ईस्वी में फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा के किले को घेरा था? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर डी, रूपचंद। अगला प्रश्न है देखिए उत्तर सत्रहवीं शताब्दी में नादौन का युद्ध कहलूर के राजा भीमचंद और निम्न में से किन के बीच हुआ? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए यह है विकल्प नंबर डी मुगल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो देखिए पंचायती राज जो प्रशिक्षण संस्थान है यह है आपका विकल्प नंबर बी मशोबरा में। उसके बाद है देखिए प्रश्न संख्या छियानवे, total number of national park in Himachal Pradesh is. तो हिमाचल प्रदेश में जो राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर डी पाँच। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या संतानवे, हिमाचल प्रदेश कृषि उद्योग निगम लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसकी जो स्थापना हुई थी देखिए ये हुई थी उन्नीस सौ सत्तर में। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। यहाँ से हम सीधे एक सौ ग्यारहवां जो प्रश्न है वो देखेंगे अब। ये देखिए दीर्घकालीन परिसंपत्तियां जिनका भौतिक अस्तित्व नहीं होता लेकिन बृहत मूल्य होता है क्या कहलाती हैं? तो देखिए यह है आपका विकल्प नंबर सी अमूर्त परिसंपत्तियां। ठीक है, नेक्स्ट देखिए net profit is computed in the, एक सौ बारहवां प्रश्न है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए पी एंड एल अकाउंट्स, मतलब लाभ हानि खाते में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यदि कच्चा चिट्ठा का टोटल नहीं मिलता है तो अंतर की प्रविष्टि की जानी चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था तो दोस्तों होना चाहिए था विकल्प नंबर डी। ठीक है, उचंती खाता। नेक्स्ट देखिए उत्पाद बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता की निम्न स्थितियों से आप क्या समझते हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प number A, M R P is equal to V M P. ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या एक सौ पंद्रह, तो इसका उत्तर दोस्तों मुझे एक्यूरेट मालूम नहीं है कि क्या होना चाहिए था इसका, बी और डी में मे बी एक या फिर कुछ और, तो ये आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए what does price flooring mean, मतलब न्यूनतम मूल्य का क्या अर्थ है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी संतुलन। शुद्ध बाजार अर्थव्यवस्था का लक्ष्य किसकी ज़रूरतें पूरी करना है? तो देखिए शुद्ध बाजार अर्थव्यवस्था का जो लक्ष्य किसकी ज़रूरतें पूरी करना है, यह आपका विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा उपभोक्ता की। नेक्स्ट देखिए मांग का नियम का अर्थ क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए यह विकल्प नंबर सी, जैसे ही कीमत बढ़ती है मांग की मात्रा गिरती है। विधिक सेवा अनुपात इसके बराबर होता है, तो ये होता है आपका विकल्प number B C R R और एस एल आर। ठीक है, एक सौ उन्नीस का देखिए क्या होगा विकल्प नंबर बी, प्रत्यक्ष कर वह कर है जो लगाया जाता है, तो यह है आपका विकल्प नंबर सी व्यक्तियों और निगमों पर। ठीक है, एक सौ बीस का क्या होगा सी उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए सरकार के लिए राजस्व प्राप्ति का मुख्य स्रोत नहीं है, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए एक सौ इक्कीस का विकल्प नंबर डी लाभ। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ बाईस, कौन सी लागत उत्पन्न होती है यद्यपि कंपनी बंद है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये होगा विकल्प नंबर सी शटडाउन लागत।
नेक्स्ट है, खिलौना निर्माण कंपनी किस प्रकार की लागत निर्धारण का प्रयोग करती है? तो 123 का ए विकल्प सही होना चाहिए, बहुलागत निर्धारण। अगला प्रश्न है देखिए, निम्न में से कौन सी व्यवसाय की विशेषता है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर डी, यह सभी, उत्पादन भी, विक्रय विनिमय भी और जोखिम तत्व भी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्रबंध का कार्य नहीं है? तो प्रबंध का कार्य जो नहीं है देखिए यह आपका विकल्प नंबर सी, सहकारी। नेक्स्ट है, प्रभावी प्रयोजन होने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि उत्तरदायित्व होना चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए, प्राधिकरण के साथ, अथॉरिटी मतलब। नेक्स्ट है देखिए 127, निम्न में से कौन सा तत्व संचार का भाग नहीं है? तो संचार का जो भाग नहीं है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर बी, संचार। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत प्रतिवादी केंद्र समूह और प्रतिवादियों का पैनल को इस प्रकार वर्गीकृत होते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए, प्राथमिक डेटा स्रोत। एक सौ उनतीसवां प्रश्न है देखिए, नीति निर्माण किस भूमिका के अंतर्गत आता है? तो देखिए नीति निर्माण जो आता है आपका यह आता है शीर्ष स्तर प्रबंधक, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, यदि हम स्वयं के उपयोग के लिए माल खरीदते हैं तो हमें करना चाहिए, तो हमें आहरण खाता डेबिट, क्रय खाता क्रेडिट, ये करना चाहिए। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। तो ये थे जो आपका HP GK और इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जो प्रश्न थे उनको मैंने आपके बीच में डिस्कस किया है। इन प्रश्नों में अगर कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत हो गए होंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर करेक्ट कीजिएगा ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही जानकारी पहुँच सके। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द मिलेंगे अगले भाग के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।